number series. It is very important topic according to PPSC and FPSC. We will discuss it according to past papers. So let us start. सबसे पहले मैं कुछ प्रॉब्लम्स डिस्कस करूंगा और ये प्रॉब्लम्स पास्ट पेपर से उठाए हैं और ये सिंपल से कम्प्लेक्स की तरफ चलेंगे। सिंपल फंक्शंस को पहले डिस्कस करेंगे जिनके अंदर सिंगल फंक्शन को लेकर प्रॉब्लम्स को प्रोसीड करेंगे और उसके बाद हम डबल फंक्शन प्रॉब्लम्स को देखेंगे और लास्ट में कम्प्लेक्स प्रॉब्लम्स को देखेंगे कि number series के अंदर किस तरीके से पास्ट पेपर्स के अंदर कम्प्लेक्स प्रॉब्लम्स जो हैं वो आए हैं। तो सबसे पहले चलते हैं और देखते हैं एग्जाम्पल वन को। एग्जाम्पल वन में आपके सामने एक सीरीज है टू फोर सिक्स एट। ये जूनियर क्लर्क ppsc का पेपर था ट्वेंटी ट्वेंटी टू में, उसमें पूछा गया था। वेरी सिंपल, अगर इस तरह की सीरीज आती है तो आप डिफरेंस मेथड को लगाएं और ये डिफरेंस मेथड जो है, इस डिफरेंस मेथड का मतलब ये है कि आप दो के दरमियान, दो जो टर्म्स हैं उनके दरमियान डिफरेंस निकालें। जैसे ये सीरीज टू फोर सिक्स एट और इसके बाद हमने नंबर फाइंड करना है, तो ऐसा करें कि जो पहली टू टर्म्स हैं इनके दरमियान डिफरेंस निकालें। तो टू और फोर के दरमियान कितना डिफरेंस है, फोर माइनस टू, टू, और इसके बाद नेक्स्ट टू टर्म्स हैं सिक्स एंड फोर, इनके दरमियान डिफरेंस निकालें तो six minus four again equal to two. इसी तरीके से नेक्स्ट टू टर्म्स के दरमियान eight minus six again equal to two. अगर हम इस सीरीज को ऑब्जर्व करें तो डिफरेंस मेथड ये बता रहा है कि सबके अंदर जो डिफरेंस आ रहा है वो टू का है। बस हम इसी डोमेन के अंदर ये प्रिडिक्ट कर सकते हैं कि जो नेक्स्ट टर्म आएगी, एट के बाद जो टर्म आएगी उसके अंदर भी डिफरेंस टू का होगा। तो इट मींस कि जो हमारी नेक्स्ट टर्म होगी eight plus two is equal to ten. तो इस, अ, MCQs के अंदर, इस स्पेसिफिक MCQs में जो हमारा करेक्ट ऑप्शन होगा वो डी होगा। एग्जाम्पल टू को देखें, अगेन ये A D N, A N F का पेपर था ट्वेंटी ट्वेंटी वन में, उसके अंदर पूछा गया था थ्री सिक्स ट्वेल्व ट्वेंटी फोर। अब यहाँ थोड़ा सा कम्प्लेक्स है पहले से, अगर हम यहाँ भी डिफरेंस मेथड से भी कर सकते हैं और मैं आपको एक, इसका एक और क्लू और एक और मेथड भी बताता हूँ जिससे आप इसको हैंडल कर सकते हैं। सबसे पहले आप देखें डिफरेंस मेथड को, तो पहला, पहली दो टर्म है सिक्स माइनस थ्री, तो डिफरेंस आएगा थ्री। नेक्स्ट टू टर्म में डिफरेंस होगा ट्वेल्व माइनस सिक्स, तो डिफरेंस होगा सिक्स का। अगेन ट्वेंटी फोर माइनस ट्वेल्व, तो डिफरेंस होगा ट्वेल्व का। तो अगर हम इस पैटर्न को देखें तो थ्री, थ्री के बाद सिक्स और सिक्स के बाद ट्वेल्व, यानी थ्री को अगर टू से मल्टीप्लाई करें तो सिक्स आता है, सिक्स को टू से मल्टीप्लाई करें तो ट्वेल्व आता है। बस अगर हम इसके बाद वाली नेक्स्ट टर्म्स निकालना चाहते हैं तो हमें ट्वेल्व को टू से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। अल्टीमेटली हमारा आंसर क्या आएगा, ट्वेंटी फोर, जो कि यहाँ पे गिवन है। और अगर ट्वेंटी फोर के बाद जो हमें रिक्वायर्ड टर्म है जो क्वेश्चन मार्क में या क्वेश्चन में पूछी गई है उसको हम फाइंड आउट करना चाहते हैं तो हमें ट्वेंटी फोर को भी अगेन टू से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। लिहाजा हमारा नेक्स्ट जो टर्म होगी वो होगी फोर्टी एट। तो यहाँ पे हमारा करेक्ट ऑप्शन फिर बी होगा। तो ये दो सिंपल से क्वेश्चंस हैं जो सिंगल फंक्शन के, कुछ और एग्जांपल्स हैं जो हम सिंगल फंक्शंस की यहाँ पे डिस्कस करते हैं। फोर एंड सिक्सटीन नेक्स्ट टर्म हमने निकालनी है। इसी तरीके से जिस तरीके से हमने पहले किया है इस सीरीज को भी हम गेस करते हैं। अगर हम टू को देखें और टू से हमने जाना हो फोर में, तो हम क्या करेंगे, अगर टू का स्क्वायर ले लें, टू का स्क्वायर, तो हमारा आंसर आ जाएगा फोर। और अगर हम फोर का स्क्वायर ले लें नेक्स्ट टर्म का, तो हमारा आंसर आएगा सीरीज के अंदर number series में जो नेक्स्ट टर्म दी गई है सिक्सटीन, वो आ जाएगी। और सिक्सटीन के बाद अगर हम जो हमें टर्म हमने फाइंड आउट करनी है नेक्स्ट टर्म वो निकालनी पड़े, तो हम पीछे देख सकते हैं कि जो नंबर आ रहा है उसका स्क्वायर लेके नेक्स्ट बन रहा है। टू का स्क्वायर फोर बना है, फोर का स्क्वायर सिक्सटीन बना है, तो अगेन सिक्सटीन का स्क्वायर जो होगा, सिक्सटीन का स्क्वायर ये हमारी नेक्स्ट टर्म होगी, और सिक्सटीन का स्क्वायर होता है टू फिफ्टी सिक्स, तो यहाँ पे हमारा करेक्ट ऑप्शन सी होगा। तो हम देख सकते हैं कि जो पहले हमने प्रॉब्लम्स डिस्कस किए उनके अंदर जस्ट डिफरेंस था, किसी के अंदर स्क्वायर था और किसी के अंदर क्यूब भी हो सकता है। तो एडिशन हो सकती है, सब्सट्रैक्शन हो सकती है, इवन हमारे स्क्वायर रूट वाले प्रॉब्लम्स हो सकते हैं। ये तमाम चीजें कवर तब होंगी जब बार-बार प्रैक्टिस करेंगे और उससे ये कॉन्सेप्ट और इन सीरी-, number series के ऊपर ग्रिप जो है वो स्टूडेंट्स की आएगी। नेक्स्ट प्रॉब्लम्स को देखें, one twenty eight, sixty four, thirty two, sixteen, eight. अब यहाँ अगर ऑब्जर्व करें वन ट्वेंटी फोर से सिक्सटी फोर, सिक्सटी फोर से थर्टी टू और थर्टी टू से सिक्सटीन और सिक्सटीन से एट, तो एक चीज हमारे फौरन जहन में जाती है कि अगर वन ट्वेंटी, वन ट्वेंटी एट को अगर हम टू से डिवाइड करवाएं तो हमारा जो आंसर आएगा वो सिक्सटी फोर आएगा, और सिक्सटी फोर को अगेन टू से डिवाइड करवाएं तो हमारा आंसर थर्टी टू आएगा, और थर्टी टू को भी टू से डिवाइड करवाएं तो आंसर आएगा सिक्सटीन, अगेन टू से डिवाइड करवाएं आंसर एट, और हमने चूंकि नेक्स्ट टर्म एट के बाद फाइंड आउट करनी है तो एट को भी टू से डिवाइड करवाएं तो हमारी अल्टीमेटली जो रिक्वायर्ड टर्म है वो फोर होगी। और ये हमें किस तरीके से पता चला है कि तमाम नंबर्स जो हैं वो टू पे डिवाइड हो रहे हैं, लिहाजा लास्ट वाला नंबर भी टू पे डिवाइड होगा, तो तभी हमारी जो रिक्वायर्ड टर्म है वो आएगी, और इसमें फिर करेक्ट ऑप्शन होगा हमारा बी। number series के ऊपर जिनके अंदर एक से ज्यादा सीरीज जो हैं उनसे मिलकर ये बने, इनको हम कंपाउंड सीरीजेस भी कह सकते हैं, जिनके अंदर एक से ज्यादा सीरीजेस मौजूद होंगी, या दूसरे लफ्जों में इन्हें कम्प्लेक्स नंबर सीरीजेस भी कह सकते हैं। इनको डिटेक्ट करने के लिए एक्सेसिव प्रैक्टिस की जरूरत है, और इस प्रैक्टिस के बाद ही आप इस काबिल होंगे कि इन चीजों को आसानी के साथ डिटेक्ट कर पाएंगे। आइए चलते हैं और डिस्कस करते हैं कुछ एग्जांपल्स को जो पास्ट पेपर्स के अंदर क्वेश्चंस की सूरत में आ चुकी हैं। जो पहली सीरीज हमारे पास यहाँ पे मौजूद है इसके अंदर one, one, eight, four, twenty seven and nine और नेक्स्ट नंबर रिक्वायर्ड है। देखें यहाँ पे मैं अगर कहूँ कि पहले एक सीरीज है वन फोर और फिर नाइन, ये चल रही है, और ये क्वेश्चन मार्क के बाद वाला नंबर देगी। यानी मैं इस सीरीज को अगर सेपरेट करूं तो ये है वन फोर नाइन और फिर इसके बाद इसका नंबर आएगा। और इस सीरीज में जो ratio चल रही है ये कुछ इस तरीके से चल रही है कि वन जो है, वन, इसको मैं कह सकता हूं ये वन का स्क्वायर है, टू जो है, आ, फोर सॉरी ये टू का स्क्वायर है, नाइन जो है ये थ्री का स्क्वायर है, और इसी तरीके से जो नेक्स्ट नंबर होगा वो फोर का स्क्वायर होगा यानी सिक्सटीन, यानी क्वेश्चन मार्क के बाद वाला जो नंबर आएगा वो सिक्सटीन आएगा। अब क्वेश्चन मार्क की जगह पे कौन सा नंबर होगा, तो ये दूसरी सीरीज का हिस्सा है जो ये दरमियान में चल रही है, वन एट, सॉरी अगर इस वन को इसके साथ एडजॉइंट करें तो इस सीरीज को हम फोर के एट के साथ और फिर ट्वेंटी सेवन के साथ और फिर क्वेश्चन मार्क के साथ कर सकते हैं। यानी हम इस सीरीज को कुछ इस तरीके से लिख सकते हैं कि one eight twenty seven and next question mark जो रिक्वायर्ड टर्म है हमारी। तो इस सीरीज को कंटिन्यू करने के लिए हम देख सकेंगे कि यहाँ पे क्यूब है, वन का क्यूब, इसी तरीके से टू का क्यूब, टू का क्यूब एट होता है, कैसे वाला, टू को थ्री टाइम मल्टीप्लाई करें तो two two jar four and four two jar eight. और इसी तरीके से जो नेक्स्ट हमारी टर्म होगी वो ट्वेंटी सेवन है, तो ट्वेंटी सेवन थ्री का क्यूब है, थ्री को थ्री टाइम मल्टीप्लाई करें तो ट्वेंटी सेवन आता है। और सेम जो नेक्स्ट हमारी टर्म होगी वो फोर का क्यूब होगा, तो फोर को थ्री टाइम मल्टीप्लाई करें, फोर को फोर से किया तो सिक्सटीन और सिक्सटीन को अगेन फोर से किया तो सिक्सटी फोर। इट मीन्स हमारा जो करेक्ट ऑप्शन होगा यहाँ पे वो सिक्सटी फोर होगा, ए ऑप्शन। तो ये ऐसी सीरीज थी जिसके अंदर, जो कंपाउंड सीरीज थी जिसके अंदर दो सीरीजेस बयक वक्त चल रही थी। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखें, एट, थर्टीन, फिफ्टीन, ट्वेल्व, सेवनटीन, नाइनटीन। इसको अगर मैं लिखना चाहूं तो इसको भी इसी तरीके से हम सॉर्ट आउट कर सकते हैं, एट, थर्टीन, फिफ्टीन, ट्वेल्व, सेवनटीन, नाइनटीन। अब यहाँ पे थोड़ा सा आपको गौर करना पड़ेगा कि पहली जो दो टर्म्स हैं इनके दरमियान डिफरेंस आ रहा है फाइव का, और जो नेक्स्ट दो टर्म्स हैं इनके दरमियान डिफरेंस है टू का। उसके बाद जो नेक्स्ट दो टर्म्स आएंगी उनके दरमियान डिफरेंस आएगा, इनके दरमियान एडिशन है टू की, इसके दरमियान एडिशन फाइव की, फिर एडिशन है टू की, फिर सब्सट्रैक्शन है थ्री की। फिफ्टीन में से थ्री ट्वेल्व, इस एट में फाइव थर्टीन, थर्टीन में टू ऐड हुए तो फिफ्टीन, फिफ्टीन में से थ्री सब्सट्रैक्ट हुए तो ट्वेल्व। और अगर हम नेक्स्ट टू का देखें तो अगेन एडिशन है फाइव की, ट्वेल्व में फाइव ऐड हुए तो सेवनटीन, और सेवनटीन में अगेन टू ऐड होते हैं तो नाइनटीन। अब इट मीन्स कि जो हमारे पास एक सीक्वेंस चल रहा है, एक सीरीज चल रही है, वो कुछ इस तरीके से है कि पहले में प्लस फाइव है, फिर प्लस टू है, फिर माइनस थ्री है, अगेन प्लस फाइव प्लस टू, और इसके बाद जो टर्म आएगी उसमें माइनस थ्री होगा। तो नाइनटीन में से माइनस थ्री करें तो आंसर आएगा सिक्सटीन। तो क्वेश्चन मार्क की जगह पर जो करेक्ट ऑप्शन होगा हमारा वो सिक्सटीन होगा, लिहाजा यहाँ पे सी ऑप्शन करेक्ट ऑप्शन है। आप उन तमाम फीचर्स को देख सकते हैं जो प्रीवियसली हमने डिस्कस किए हैं। इसके अंदर अगर आप देखें तो फोर, सिक्स, टेन, एटीन और हमने नेक्स्ट टर्म फाइंड आउट करनी है और उसके बाद है सिक्सटी सिक्स। अगर हम यहाँ पे पहली दो टर्म्स के दरमियान डिफरेंस देखें तो टू का है, नेक्स्ट टू टर्म्स के दरमियान डिफरेंस फोर का है, उसके बाद नेक्स्ट टू टर्म्स जो हैं उनके दरमियान डिफरेंस एट का है, नेक्स्ट टर्म हमने फाइंड आउट करनी है और उसके बाद जो डिफरेंस आएगा वो टर्म होगी 66। और इस जो डिफरेंस सीरीज है इसको अगर हम देखें तो हमें ऐसा लग रहा है कि पहला 2 की पावर 1 है, नेक्स्ट 2 की पावर 2 है, नेक्स्ट 2 की पावर 3 है। इट मींस कि उसके बाद जो टर्म आएगी, अब यहाँ पे एक चीज ध्यान में रखिएगा कि 4, इसके बाद हमने ऐड इसमें किया है 2, इट मींस कि 2 की पावर 1 को हमने ऐड किया है 4 में तो 6 आया है। अब 6 में हमने 2 की पावर 2 यानी 4 को ऐड किया है तो 10 आया है। अब 10 में हमने 2 की पावर 3 को ऐड किया है तो 18 आया है, और 18 में हमें फिर 2 की पावर 4 को ऐड करना पड़ेगा और 2 की पावर 4 इक्वल होती है 16 के, तो जरा 18 में 16 को ऐड करें तो आंसर आएगा 34। तो यहाँ पे फिर जो क्वेश्चन मार्क वाली जगह है यहाँ पे हमारा करेक्ट जो टर्म आएगी वो 34 आएगी। इसको कंफर्म कर लेते हैं हम जरा चेक करके कि क्या ये जो हमने सीक्वेंस बनाया है ये ठीक है या नहीं है। तो नेक्स्ट 2 की पावर 4 के बाद क्या आता है, 2 की पावर 5। अब 2 की पावर 5 को ऐड होना चाहिए 34 में और आंसर आना चाहिए 66। तो 2 की पावर 4 होता है 32, इसको जरा ऐड करें 34 में तो 6 6 यानी 66 आंसर आ रहा है और ये कंफर्म कर रहा है कि जिस सीक्वेंस को हम लेके चल रहे हैं वो ठीक है। तो यहाँ पे फिर हमारा करेक्ट ऑप्शन होगा C. Example 4 very interesting and थोड़ी सी ये कॉम्प्लेक्स है। जरा इसके अंदर देखें कि पहली दो टर्म्स हैं 3 5 10 12 24 26। अगर हम इसके अंदर जो एज यूजुअल हमने डिफरेंस के मेथड और स्क्वायर के मेथड देखे हैं वो लगाएं तो वो सेटिस्फाई नहीं होते, क्योंकि हमें बहुत रैंडम टर्म्स नजर आ रही हैं। हम ऐसा करते हैं इनके पेयर्स बना लेते हैं, पहली दो का पेयर, फिर नेक्स्ट टू का पेयर, फिर नेक्स्ट टू का पेयर और इसी तरीके से जो नेक्स्ट आ रही हैं उनका पेयर। अगर हम पहले पेयर में डिफरेंस देखें तो 2 का आ रहा है, इस 2 को इस, इस पेयर के अंदर जो दूसरी टर्म है उससे मल्टीप्लाई करें तो हमारी नेक्स्ट टर्म आएगी 10। इसी तरीके से इसमें डिफरेंस देखें तो अगेन डिफरेंस 2 का आ रहा है और इसको अगेन हम मल्टीप्लाई करें इसी पेयर की जो दूसरी टर्म है 12 उसके साथ तो आंसर आएगा 24। यहाँ पे हम डिफरेंस देखें तो फिर अगेन डिफरेंस जो है वो 2 आ रहा है और इसी 2 को हम इसी पेयर की जो दूसरी टर्म है जो यहाँ पे 26 है उससे मल्टीप्लाई करें तो हमारी नेक्स्ट टर्म आएगी, फिर 2 को 26 से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारी नेक्स्ट टर्म आएगी 52। तो यहाँ पे फिर हमारा करेक्ट ऑप्शन होगा ए। ये थी हमारी आज की number series की वीडियो जिसके अंदर हमने शॉर्ट डोमेन के अंदर कोशिश की कि सिंपल जो number series के सीक्वेंस हैं उनको डिस्कस किया जाए और उसके बाद जो कंपाउंड और कॉम्प्लेक्स हैं उनको भी थोड़ा डिटेल में डिस्कस करें। ये तमाम क्वेश्चंस पास पेपर से उठाए गए हैं और इसी तरीके से आप स्क्रीन पे देख सकते हैं कि आपको एक होम असाइनमेंट के तौर पे जो प्रीवियस पेपर्स के अंदर क्वेश्चंस आए हैं वो दिए गए हैं, इनको जरूर प्रैक्टिस करें और इस तरीके से मिलते जुलते क्वेश्चन जो पास पेपर्स में आए हैं उनको ज्यादा से ज्यादा प्रैक्टिस करें। ये आपकी number series के ऊपर ग्रिप को मजबूत बनाएंगे और इस तरीके से आप कम वक्त के अंदर exam में बैठे हुए सही तरीके से अपने करेक्ट ऑप्शन तक पहुंच सकते हैं। मजीद वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें।